स्कूल की एक्जाम खतम हो गई है और बच्चों को कहां गुमने ले जाना है ये समझ नहीं आ रहा तो एक प्लेस है जहाँ बच्चे तो खुश हो ही जाएंगे पर आप भी नॉस्टाल्जिक हो जाएंगे ये प्लेस है नहरू साइन्स सेंटर तो आज हम जा रहे हैं नहरू साइन्स सेंटर इसके लिए हमने चेंबबर से मोनोरेल लिया है तो हमें महालक्षमी छोड़ेगा इसका कॉस्ट अराउंड 40 रूपीज पर परसिल है आज संद्ने है तो ये मोनोरेल काफी खाली-खाली है तो लेट्स एंजोई देराइग मैं झाले खाले इसके के लिए से अंचर सेंतर्ण के तो भी खाले परसिल हुआएग कर अजा है जा देराइग मारेल आज हमने हमने परसिल हे लिएटल के नहरे खाले जीझा कर अ अभी यहां पहुचे है नहेरु साइन्स सेंटर महालक्षमी स्टेशन से यहां वाकिंग 20 मिनिट्स का डिस्टिंस है तो अंदर आते से हमने 70 रूपीज पर परसन का एक टिकेट लिया है तो अभी हम यहां की सारी जगे एक्स्प्लोर करने वाले हैं तो चलिए देखते हैं य जब इसे थोड़ा नजदीक से देखा तो पता चला यहां खेल खेल में भी साइन्स है जैसे एक पूली से वेट उठाना कितना डिफिकल्ट है पर वही वेट चार पूली से इजीली उठ जाता है हमेशा मुझे लगता था जिस ताइम पर टेक्नोलोजी इतनी एडवांस न तो यहां आके पता चला एक सिंपल पूली मशीन के हल्प से 10 किलो के वेट से 20 और 30 किलो के वेट उठाना पॉसिबल है यहां हर एक्जिबेट के बाजू में एक बोर्ड लगा है जिसकी वज़े से इन सिंपल गेम्स के पीछे का लॉजिक पता चल जाता है यह पार्क हम से छोटे-छोटे एक्सपिरिमेंट्स करवा कर साइंस को समझा ही देता है यह पार्क सुबह साड़े नौबजे खुल जाता है और पूरा वीक खुला होता है यहां करने के लिए इतनी सारी अक्टिविटीज है इसलिए सुबह जल्दी आना प्रेफर करें ता यहां के मैजिक स्विंग के पीछे का साइंस अगर जानना है तो यहां जरूरा है झाल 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 बाहर के एक्जिबट्स देखकर अब हम जा रहे हैं मेन साइंस सेंटर देखने बाहर तो काफे इंट्रस्टिंग चीजे थी अब देखते हैं अंदर क्या-क्या है मेन साइंस सेंटर में इंटर करने से पहले यहां बड़े-बड़े डाइनसाॉस के स्टैचूज दिखते हैं अंदर जाते से ही एनर्जी किस तरह से चेंज होती है यह दिखता है यूमन इंवालिशन के लिए तो यहां पर पूरा एक सेक्शन है यहां धर्ती कैसी बनी यहां से लेकर अभी तक की यूमन्स कैसे बने यहां तक की सारी इंफॉमेशन है यहां अर्थ का भी बहुत ही खूपसूरत मॉडल है जो अर्थ के लेयर्स को दिखाता है लोग खूपसूरत मॉडल बहुत है अर्थ का भी दोपस्पस्तों उहां यहां जो चूमन्स का इंब चान पर स्वेक्शनाब्स वहां यहां जो यहां जो खूपस्तों लेक्न दोपस्तों तो जो जो capable पाना है यहां एक बड़ा सा यूमन हार्ट बना है जो एक्चुल हार्ट के अप्रॉक्स 40 ताइम्स बड़ा है और इसमें लगे हुए संसर्स जब हम अंदर जाते हैं तो अक्टिवेट होकर हार्ट बीट की तरह साउंड करते है मिर्र सेक्शन यहां का सबसे फन सेक्शन है यहां इतनी सारी फन अक्टिविटीज है कि यहां से जल्दी बाहर निकलना ना मुम्किन है मुम्किन है नेक्स सेक्शन है अस्ट्रोमी जिन्हें इस्ट्रोमी में इंट्रेस्ट है उनके लिए यहां काफी सारे मॉडिल्स और इंफर्मेशन हैं। यहां काफी सारे साटिलाइट्स की मॉडिल है यहां प्लीन चलाने का भी अच्छा एक्सपीरियंस अब को मिल जाएगा इतनी जगव पर घूमने के बाद हम काफी ठक गये थे यहां एक काफेटेरिया है जहां थोड़े स्नाक्स लेकर फ्रेश होकर हम चिल्रिन सेक्शन गए चिल्रिन सेक्शन में फोर स्टैंडर्ड तक की सारी बुक्स 3D हो गई है ऐसा लग रहा था यहां काफी फ़न अक्टिविटीज है नहरू साइन्स सेंटर का एक्सपीरियन्स बहुत ही फ़न नॉस्टाल्जिक और इंफर्मेटिव था हम यहां के में साइन्स सेंटर को देखके अभी जस्ट बहार आए हैं अंदर इतने सारे अक्टिविटीज और इतने सारे एक्जिबिट्स हैं कि 2-3 गंटे कहां चले जाते हैं यह पता ही नहीं चलता तो अभी यहां का हम यह आपको अगर यह वीडियो पसंद आए तो चानल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपको कोई और जग्या देखनी है तो कमेंट में जरूर बताएं